मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
यूपी के इन जिलों में 2 अप्रैल तक बारिश, आंधी के साथ गिरेंगे ओले, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। आपको बता दें, लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि पश्चिमी विक्षोभ अभी सक्रिय है, उसी के चलते लगातार मौसम में बदलाव हो रहा है। लेकिन ये भी कहा गया है कि मौसम विभाग इस बार किसानों के लिए भी एक सलाह जारी करी गई है। इन जिलों में बारिश की चेतावनी लखीमपुर, पीलीभीत, बरेली, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, सीतापुर, लखनऊ, बाराबंकी, उन्नाव, कानपुर, झांसी, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, चंदौली, वाराणसी, आजमगढ़, अंबेडकर नगर, गोरखपुर, सिद्धार्थनगर, बलिया, गोंडा, अयोध्या, अमेठी, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, उन्नाव, इसके साथ ही चंदौली, मिर्जापुर, जौनपुर, मऊ, बस्ती, औरैया के साथ ही लगभग प्रदेश के सभी जिलों में पश्चिमी विक्षोभ के कारण बदलते हुए मौसम का असर देखने को मिलेगा। दो अप्रैल तक उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ समेत पूरे जिले में आंधी बारिश के साथ ही ओले गिरने का पूर्वानुमान मौसम विभाग ने जारी किया है। लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक प्रदेश के कई जिलों में आंधी बारिश की संभावना है, जबकि अधिकांश जिलों में बारिश के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। इसके साथ ही कहीं कहीं ओले भी गिरेंगे। दो अप्रैल को प्रदेश के कई जिलों में फिर से आंधी बारिश होगी। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली समेत उत्तर पश्चिमी भारत के लगभग सभी राज्यों में अप्रैल महीने में हीट वेव की संभावना कम है, लेकिन मई और जून के महीने में तापमान सामान्य से अधिक रहेगा और हीट वेव वाले दिनों की संख्या साल के औसत दिनों से ज्यादा हो सकती है, यानी कि अप्रैल महीना राहत भरा रह सकता है, लेकिन मई और जून में काफ़ी गर्मी सामान्य से ज़्यादा सताने वाली है। मौसम विभाग के मुताबिक पूरे देश में अप्रैल के महीने में यानी कि हाफ फिफ्टीन अप्रैल तक हीट वेव देखने को नहीं मिलेगा। पंद्रह अप्रैल के बाद अलग अलग इलाकों में तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। खासतौर पर बिहार, उड़ीसा, पश्चिमी बंगाल, महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय इलाकों में पंद्रह अप्रैल के बाद हीट वेव देखा जा सकता है। उत्तर पश्चिमी भारत में पश्चिमी विक्षोभ के असर से चलते बीते दिन भी राजस्थान के कुछ हिस्सों में बारिश। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में राज्य के कुछ हिस्सों में बादल गरजने के साथ हल्की से मध्यम स्तर की बारिश दर्ज की गई। शुक्रवार को इस दौरान कोटपुतली, जयपुर में सर्वाधिक 40 मिलीमीटर और गंगानगर में तेईस दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश हुई। तीन अप्रैल से फिर होगी बारिश। विभाग के अनुसार एक अप्रैल से पश्चिमी विक्षोभ का असर समाप्त होने और दो अप्रैल को मौसम मुख्यतः शुष्क रहने की संभावना है। मौसम विभाग का कहना है कि एक और नया पश्चिमी विक्षोभ तीन अप्रैल का सक्रिय होने का अनुमान है, जिससे राज्य में बीकानेर संभाग और शेखावटी क्षेत्र में एक बार फिर बादल गरजने के साथ तेज हवाएं चलने और हल्की बारिश होने के आसार हैं। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।